Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. सभी को गुड इवनिंग। तो चलिए हिंदी व्याकरण के कुछ क्वेश्चन जो हैं वो हम लोग करेंगे, जो कि लास्ट ईयर पूछे भी गए हैं और कुछ नए क्वेश्चन होंगे। तो ये क्वेश्चन प्रैक्टिस होगी आपकी। चलिए देखिए, क्वेश्चन वन है, प्रत्युपकार में प्रयुक्त सही उपसर्ग है। प्रत्यय, प्रत्यु, प्रति या प्र। तो जो प्रत्युपकार है इसमें प्रयुक्त सही उपसर्ग क्या होगा? तो सबसे पहले तो आपको क्या आना चाहिए, संधि आनी चाहिए, ठीक है। जिसको संधि आती है वो बहुत अच्छे तरीके से उपसर्ग और प्रत्यय जो है वो छांट सकते हैं, ठीक है। तो देखिए प्रत्युपकार जो है उसमें यदि हम उपकार जो है वह शब्द निकाल लें तो यहाँ क्या बच जाएगा, प्रति बच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही प्रयुक्त हुआ है, प्रत्यय नहीं हुआ है, प्रत्यु नहीं, प्र नहीं, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। प्रति धन उपकार, तो प्रति क्या है, उपसर्ग है। तो उपसर्ग जो है वो मैंने आपको उपसर्ग प्रत्यय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से करवाए हैं, तो वहां आप उपसर्ग जो है संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग जो है उनको याद रखिएगा, और नहीं याद किए हैं तो उनको वहां जाकर याद करिए, प्लेलिस्ट में वहां पर डाली जा चुकी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, निम्न में द्विगु समास है। षडानन, चतुरानन, त्रिनेत्र या चौराहा। तो इसमें से फटाफट से अपना सही आंसर जो है वह सोचना है आपको कि इनमें से द्विगु समास जो है वह कौन सा है। तो देखिए द्विगु समास कौन से होते हैं, जो संख्या का बोध कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है चौराहा, ठीक है। चौराहा चार राह, राहों का, तो चार जो है वह संख्या है और द्विगु समास में हम संख्या ही देखते हैं। देखिए त्रिनेत्र जो है जिसके तीन नेत्र हों, तो ये किसका हुआ, ये बहुव्रीहि समास हुआ जो कि शिव के लिए कहा जाता है। उसके बाद चतुरानन, वह जिनके चार आनन हो, चार मुख हो, वो कौन है, ब्रह्मा जी हैं, तो यह भी बहुव्रीहि समास है। षडानन, वह जिनके षट आनन हो, मुख हो, वो कौन है, कार्तिकेय हैं, ठीक है, तो यह भी बहुव्रीहि समास है। तो देखिए तीनों जो है वो बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन जो है वह आपको आ जाते हैं और द्विगु समास होगा चौराहा, ठीक है। चलिए तुम समझते हो कि मैं कुछ नहीं जानता, किंतु मुझे सब कुछ मालूम है, यह कौन सा वाक्य है? तो वाक्य से यह क्वेश्चन है, यह संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है, सरल वाक्य है या मिश्र और संयुक्त वाक्य है। तो फटाफट से इसका जो सही आंसर है वो सोचिए। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? तुम समझते हो कि, ठीक है, यहाँ पर आ गया कि, और कि जो है वह किसमें आता है? मिश्र वाक्य के लिए। और दूसरा देखिए, मैं कुछ नहीं जानता किंतु, किंतु किसमें आएगा? यह विरोधक का काम करता है संयुक्त वाक्य में, ठीक है, तो ये है संयुक्त वाक्य। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, यहाँ मिश्र और संयुक्त वाक्य दोनों होगा। तो याद रखिएगा कि संयुक्त वाक्य जो है कैसे पहचानोगे, जिसमें संयोजक शब्द आए जैसे और, तथा, व, एवं, और विभाजक शब्द या, अथवा, विरोधक शब्द किंतु, परंतु, लेकिन, मगर, ये सभी आते हैं तो क्या है वो संयुक्त वाक्य होगा। और यदि आता है कि, जो, जिसे, यदि, क्योंकि, तो वो क्या होगा, वो सभी वाक्य मिश्र या मिश्रित वाक्य होंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा आगे के लिए। निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है? हार, धार, तार या वार। तो सोचिए इसमें से सही आंसर क्या होगा। तो आप लोगों ने सोच लिया होगा क्या करना है आपको, चाहे स्त्रीलिंग पुल्लिंग पता करना हो या एक वचन बहुवचन पता करने हो, तो सबसे पहले इनको वाक्य में प्रयोग करके देखें। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा हार, ठीक है। वो कैसे रहेगा कि एक होता है हार और जीत वाला हार, और एक होता है पहनने वाला हार, ठीक है। तो हार हो गई तो वह स्त्रीलिंग उसमें प्रयुक्त हो रहा है, ठीक है। और जो पहना जाएगा तो वो क्या होगा कि तुमने हार पहना है या मैंने हार पहना है, तब वह पुल्लिंग का काम करेगा, ठीक है। और धार तीखी है, तेज है, और तार बंधा है, वार हुआ है। तो देखिए यहाँ पर दोनों में ही प्रयुक्त नहीं हो रहे हैं, केवल हार जो है वह स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों में प्रयुक्त हो रहा है। तो ऐसे आपको वाक्य में प्रयोग करके देखने हैं। अत्याचार शब्द में संधि का सही विकल्प है यण संधि, अयादि संधि, वृद्धि स्वर संधि या गुण स्वर संधि।
तो यहाँ पर क्या होगा, सभी संधि जो हैं उनके प्रकार आप लोगों ने कर लिए होंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले इनकी संधि करेंगे, उससे पता लगेगा कि कौन सी संधि होगी। तो यहाँ पर उपसर्ग जो है वह अति उपसर्ग जो है बाहर निकलेगा और आचार जो है वह मूल शब्द बाहर निकलेगा, ठीक है। तो अति धन आचार, तो ये कौन सी संधि हुई जिसमें छोटी ई और आ, ई और आ मिलकर क्या बन रहे हैं, य बन रहा है, ठीक है। तो ई और आ कौन सी संधि हुई, यण संधि हुई। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सिक्स, मिठास शब्द है व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा या समूहवाचक संज्ञा। तो देखिए अभी मैं इन प्रश्नों के माध्यम से आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तो आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा और वैसे भी आप लोग तो ये सभी चीजें जानते हैं। तो आगे जब क्वेश्चन करेंगे तो बिल्कुल डिटेल में इनको नहीं बताया जाएगा, आप लोगों से सिर्फ टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। तो मिठास शब्द क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है या समूहवाचक संज्ञा है। तो देखिए संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक, ठीक है। व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा, ये दोनों जो संज्ञा ऐसी हैं जो कि आपको वो वस्तुएँ जो हैं वो दिखाई प्रतीत होती हैं, और भाववाचक संज्ञा जो कि अदृश्य का बोध कराती है, ठीक है, जो नहीं दिखता है, जिसे हम क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। तो यहाँ मिठास जो है वह आपको दिखाई तो नहीं देती है, ठीक है, तो ये कैसी है, ये भाववाचक संज्ञा है। आजन्म शब्द में सही समास का विकल्प है तत्पुरुष समास, अव्ययी भाव समास, द्वंद्व समास या बहुव्रीहि समास। तो देखिए उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण सभी में से क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर आपसे पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ सही समास जो है वह कौन सा होगा, तो फटाफट से सोचिए सही आंसर कि क्या रहने वाला है सही उत्तर इसका। तो यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आजन्म, ठीक है। अव्ययीभाव समास के लिए एक ट्रिक है कि इसका कैसे पता लगाया जा सकता है कि यदि आपको अव्ययीभाव समास लग रहा हो और फिर भी आप डाउट में हो तो उसका बहुवचन रूप बनाकर देखिए, यदि नहीं बनता है तो वह अव्ययीभाव समास ही होगा। आजन्म का आजन्मो नहीं बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है एट्थ क्वेश्चन, इनमें क्रिया से बनी भाववाचक संज्ञा नहीं है। कमाई, लड़ाई, पढ़ाई या भलाई।
तो सबसे पहले तो क्या देखना है आपको? क्रिया देखनी है। तो देखिए यहाँ पर आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, क्योंकि कमाना, कमाना क्या है? क्रिया है, ठीक है, इसमें आई प्रत्यय लगा, क्या बना? कमाई बना। लड़ना में लड़ क्या है? लड़ना वो क्या है? वो भी क्रिया है, तो उससे भाववाचक संज्ञा बनी आई प्रत्यय लग के। पढ़, पढ़ में भी आई प्रत्यय लगा तो क्या बना? पढ़ाई। लेकिन भला में आई प्रत्यय लगा तो लेकिन भला क्या है? विशेषण है, ठीक है, भला व्यक्ति, संज्ञा या सर्वनाम के आगे यदि उसकी विशेषता बताई जा रही है तो वो विशेषण कहलाता है। तो भला व्यक्ति या बुरा व्यक्ति, भलाई बुराई, ये क्या है? क्रिया से बनी भाववाचक संज्ञा नहीं है, ये किससे बनी है? विशेषण से बनी है। नेक्स्ट है नाइन्थ क्वेश्चन, निम्न में से मध्यम पुरुष सर्वनाम नहीं है। तुम, आप, ये, तुम लोग। तो लास्ट वीडियो में ही मैंने आपको बताया था कि सर्वनाम के भेद में एक भेद है पुरुषवाचक सर्वनाम, जिसमें उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। तो यहाँ मध्यम पुरुष सर्वनाम कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, देखिए यहाँ आंसर रहेगा ये, ठीक है। ये कैसे पता लगाएँगे? उत्तम पुरुष क्या होता है? जिसमें अपनी तरफ इशारा हो, जैसे मैं, हम, ठीक है, और सामने वाले की तरफ इशारा करते हैं जैसे तुम, आप, तुम लोग, तो ये सब मध्यम पुरुष के उदाहरण होंगे। और अन्य पुरुष की बात अगर बात करें तो क्या होगा? ये, वे, जो हमें वहाँ पर दिखाई ना दें लेकिन हम उनकी बात कर रहे हों, तो वो अन्य पुरुष सर्वनाम का उदाहरण रहेगा। नेक्स्ट देखिए, वक्ता, श्रोता या किसी अन्य के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है वे सर्वनाम कहलाते हैं। संबंधवाचक, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक या निजवाचक। तो ये मैंने आपको अभी बताया था कि वक्ता, श्रोता या किसी अन्य के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है वे सर्वनाम क्या कहलाते हैं। वक्ता यानी कि वही अभी मैंने बात की थी किसकी, चलिए पहले आप बताइए इसका सही आंसर।
तो यहाँ पर आंसर रहेगा पुरुषवाचक सर्वनाम, ठीक है। वक्ता कौन? जो बताया मैंने, जो बोल रहा है, श्रोता, सामने वाला, ठीक है, मध्यम पुरुष और किसी अन्य अन्य पुरुष। तो ये पुरुषवाचक सर्वनाम में प्रयुक्त होते हैं। विशेष्य किसे कहते हैं? जो विशेषता बताई जाए, जिसकी विशेषता बताई जाए, जो विशेषता बताए या इनमें से कोई नहीं। तो ये शब्द आपने खूब पढ़ रखा होगा, लेकिन यहाँ इन ऑप्शन में आपका सही उत्तर क्या रहेगा? विशेष्य किसे कहते हैं? चलिए तो देखिए यहाँ पर आंसर रहेगा कि जिसकी विशेषता बताई जाए उसे क्या कहेंगे? विशेष्य कहेंगे। निम्न में से किस शब्द में अप उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अपर्याप्त, अपराध, अपदस्थ, अपरोक्ष। तो इन शब्दों को आप बोलकर देखिए खुद, अपने आप आपको पता लग जाएगा कि अप उपसर्ग किसमें प्रयोग हुआ है। तो चलिए यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट है आंसर। देखिए आंसर बी रहेगा अप और राध, क्या बना? अपराध। और बाकी देखिए अपर्याप्त, यहाँ पर अ उपसर्ग है, अपदस्थ यहाँ पर अ जो है वह उपसर्ग है, और अपरोक्ष यहाँ पर भी अ उपसर्ग है, ठीक है। बोलने पर ही पता लग रहा है, और अगर नहीं आप बोलकर नहीं कर पा रहे हैं तो ये क्या करिए, आप इनको मूल शब्द बाहर कर लें, पर्याप्त अलग कर लें, तो अ उपसर्ग बच गया, पदस्थ बाहर कर लें, अ उपसर्ग बच गया, परोक्ष बाहर कर लें, क्या बच गया? अ उपसर्ग बन गया, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका सही रहेगा। चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही क्रिया किस प्रकार की है? अकर्मक है, सकर्मक है, समापिका है या असमापिका है? तो कल ही मैंने आपको बताया था कि यदि उस क्रिया का उत्तर नहीं मिल रहा हो, ठीक है, कि क्या उड़ रही है, ऐसा आंसर ना मिले तो क्रिया कौन सी होगी, और अगर प्रश्न का आंसर वापस आ जाए, पता चल जाए, तो वो क्या है? सकर्मक क्रिया है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा अकर्मक क्रिया, ठीक है। चिड़िया आकाश में उड़ रही है, चिड़िया क्या उड़ रही है, आंसर नहीं मिलेगा तो क्या है? अकर्मक, ठीक है। और कल ही बताया था मैंने वही पुराना एग्जाम्पल कि राम आम खाता है, तो राम क्या खाता है? आम खाता है, उत्तर मिल रहा है तो सकर्मक क्रिया होगी।
व्याकरण में वचन का सही अर्थ क्या है? प्रतिज्ञा, बोली, भाषा या संख्या। तो वचन, एक तो हम प्रतिज्ञा लेते हैं तब हम कहते हैं हम वचन लेते हैं, एक बोली होती है, एक भाषा होती है और एक क्या होती है, संख्या भी होती है। तो व्याकरण में वचन का सही अर्थ क्या है? यहाँ जितने भी क्वेश्चन आप करोगे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एक क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कि आपके एग्जाम में पूछा नहीं गया है या नहीं पूछा जाने वाला, ठीक है। तो यहाँ आंसर रहेगा कि व्याकरण में वचन का सही अर्थ है संख्या, ठीक है। एक यदि है तो है एक वचन और बहुत सारे हैं तो बहुवचन। वाक्य का वह अंश जो वाक्य के उद्देश्य के विषय में बता, बताता है वह क्या कहलाता है? विधेय, विस्तारक, वाचक या उपवाक्य। तो वाक्य का वह अंश जो वाक्य के उद्देश्य के विषय में बताता है तो वो क्या कहलाता है? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन ए रहेगा, विधेय, ठीक है। राम आम खाता है, ठीक है। तो राम क्या है? उद्देश्य है और उसके विषय में जो बताया जाए वो क्या है? विधेय, ठीक है। क्वेश्चन 17 है, उनमें से एक भी ठीक नहीं है, किस प्रकार का वाक्य है? संयुक्त वाक्य है, सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है या इनमें से कोई नहीं? तो मैंने आपको बताया था कि वाक्य के तीनों प्रकार में क्या-क्या होना चाहिए जिससे कि हम पता कर सकते हैं। जरूरी नहीं होता है कि वाक्य छोटा है तो वह मिश्र वाक्य नहीं हो सकता या संयुक्त वाक्य नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? सरल वाक्य है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, निम्न में से कौन सा शब्द तन प्रत्यय के योग से बना है? जतन, वेतन, पुरातन और पतन। जैसे हमने उपसर्ग किया उसी तरीके से अब आपको प्रत्यय जो है वह यहाँ ढूंढना है जिसमें तन प्रत्यय लगा हुआ है। तो फटाफट से मूल शब्द को बाहर कर लें, अपने आप पता लग जाएगा प्रत्यय। तो राइट आंसर जो है वो क्या होगा? राइट आंसर होगा पुरातन, ठीक है, जो कि पुरा में तन प्रत्यय लगने पर बना है। जतन, वेतन, पतन, ये तो खुद ही क्या है, मूल शब्द हैं, यहाँ पर कोई भी तन प्रत्यय नहीं है। तो ऐसे ही कंफ्यूजन करने वाले एग्जाम में प्रश्न आते हैं, आपको जतन में तन यहाँ भी लगेगा, तन यहाँ लगेगा, पतन में तन यहाँ लगेगा, ठीक है। तो सब आप क्या करना है आपको, पुरा यानी पुराना और तन, तन प्रत्यय है, इनको मिलाकर क्या बना, पुरातन।
निम्न शब्दों में भाववाचक संज्ञा शब्द कौन सा है? मित्रता, पंडित, इच्छुक या चलना। तो यहाँ पर क्या पूछा है? भाववाचक संज्ञा। तो मैंने आपको बताया था अभी कि भाववाचक संज्ञा जो है वह क्या होती है। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, देखिए पंडित जो है वह नहीं हो सकता, इच्छुक नहीं हो सकता, चलना क्रिया है यह भी नहीं हो सकता। मित्रता जो है वह क्या है? भाववाचक संज्ञा है, जो कि ता प्रत्यय लगने पर बनी है। पृथ्वी गोल है और हम इसे प्रमाणित कर सकते हैं, ये कौन सा वाक्य है? मिश्र वाक्य है, सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है या उपरोक्त सभी। तो अब आपको पता लग गया होगा कि ये कौन सा वाक्य है, क्योंकि बहुत ही आसान सी चीज जो है वह हमें दिख जाती है वाक्य में। तो देखिए यहाँ पर क्या है, पृथ्वी गोल है, ये अलग वाक्य है और हम इसे प्रमाणित कर सकते हैं, ये अलग वाक्य है। जोड़ा किससे है यह? और से। और यह किसमें आता है? यह आता है संयुक्त वाक्य में। ठीक है, तो इन 20 में से कितने क्वेश्चन आपने किए हैं आप बताइएगा, आपको यहाँ समझ आ रहा है या नहीं ये भी आपको बताना है। और कोई भी क्वेश्चन जो कि देखिए मैं पढ़ाते हुए फ्लो में बोल देती हूँ तो कभी-कभार गलत जो है वह निकल भी जाता है, तो आप लोग भी बताया करिए कि हाँ आपने ये चीज जो है वो गलत बोल दी है। ठीक है, वो कोई बात नहीं, गलत हो भी जाता है कई बार, तो उसे भी हम डिस्कस कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के टेस्ट के साथ। Thank you.